हेलो दोस्तों नमस्कार वेलकम बैक मैं यूटूब चैनल और दोस्तों सुबह के भी दस बज गए हैं और मैं नहां कर कंप्लेट हो चुका हूँ और आज हम पेकिंग कर रहे हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ तो इस रूम में हम रहते थे और आप देख सकते हैं कि हमने सारा कुछ सामान जो है वो पेकिंग कर रहे हैं और कमरा पूरा अस्तवस्त हो रहा है क्योंकि आज सामान समेट कर हम पेक कर रहे हैं और यहां से रवानगी की और तैयारी हो रही है तो यह कुछ सामान रख लिया है और अभी इसको और रखना है दोस्तों यह है ओपिस जिसमें मैं बेटा करता था डेली और यह चेयर है इसी पर मैं बेटता था तो यह देखिए ओपिस का नजारा कुछ ऐसा है और इस ओपिस के साथ दोस्तों पूरे एक साल की यादें जुड़ी हुई है क्योंकि पूरा एक सेशन यहाँ पर कम्प्लिट किया है मैंने तो यह जो समय यहाँ पर मैंने निकाला है तो काफी मेमोरेवल है याद आता रहेगा तो यह हमारी एकाउंटेंट मेडम जिनके साथ मैंने पूरा एक सेशन काम किया है और काफी सयोग इनका मुझे मिला और इस वज़े से मैं एक सेशन पूरा कम्प्लिट कर पाया यह मतलब मेरा सयोग नहीं करती तो वास्ता में मुझे बहुत सारी दिक्कतों को सामना करना पड़ता पर बहुत सारी समश्याएं या कुछ एसी सिचुशन्स क्रियेट हुई जिसमें मैं बहुत इजिली उनका सामना कर पाया उनका समदान निकाल पाया अब आज यहां से दोस्तों रवानगी है यहां का जो समय है और सारे मेरे जो सेकर्मी थे वे सब मुझे याद आएंगे और कुछ एसे मोमेंट रहे हैं जिने में लाइक टाइम मतलब समय समय पर याद करता रहूँगा कैसा लगा आपको मेरे साथ वे साल पाम करके वड़ अच्छा लगा सर दोस्तों सारी पेकिंग हो चुकी है और सामान जमा दिया है तो पूरा जो सामान था वे हमने यहां पर टानो के उपर रख दिया है इनमें पेक करके और कुछ यहां रख दिया है चलते हैं दोस्तों अ अब धर्की और प्रस्थान जकी अपोके लागे केसाना बदेंट तो जाटों मुल्स पमशी आपटा थे जाटों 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 वा में सबस्क्तव कि हम पहुंच चुके हैं दीमागंज और यहां पर मोसम खराब होने की वज़े से बारिस शुरू हो गई है तो कुछ देर यहां पर रुखना ही होगा दोस्तों मैं घर पहुंच चुका हूँ और अब देख सकते हैं मोसम कैसा हो रहा है बहुत ज्यादा बादल हो रहा है और अभी कुछ देर पहले बारिस भी हो गई थी यहां पर